हालो फ्रेंड्स, I am शृतिज and welcome you to my channel institute rank.com तो दोस्तों आज मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ Top 10 IIT Colleges in India तो दोस्तों वीडियो लास तक जरूर देखना क्योंकि आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़ादा important हो सकती है तो हमारा दोस्तों इंडिया में IIT के लिए rank 1 coaching है IIT Madras तो दोस्तों IIT Madras को 1959 में established किया गया है और दोस्तों यहां की campus size 617 acre है दोस्तों आपको IIT Madras में total 17 department है और यहां के ranking के बाद करें तो 2021 में 275 rank दिया गया है global world ranking के तरफ से और दोस्तों 2020 में भी NIRF से मिला है rank 1 पे और 2020 में times higher education भी IIT Madras को बहुत अच्छी ranking दिया और दोस्तों यहां पे courses 100 plus courses कराई जाते हैं total faculty यहां पे 878 faculties हैं और यहां पे दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी scholarship भी प्रोवाइड की जाती है 20 plus merit based और need based आपको scholarship प्रोवाइड की जाती है दोस्तों रूपीज 82.5 lakh पर एनम और average placement है 2020 की 15.34 lakh पर एनम और दोस्तों IIT Madras में B.Tech के लिए एक semester की fee है 1,550 और दोस्तों M.Tech की एक semester की fee है 13,300 और अब हमारा दोस्तों इंडिया में IIT के लिए rank 2 college है IIT Delhi तो दोस्तों IIT Delhi को 1961 में establish किया गया था और यहां की campus size है 325 एकर और दोस्तों इस college के काफी अच्छे ranking भी है और यहां पर आपको total 35 courses provide की जाती है faculty यहां पर आपको 750 प्लस है और यहां के scholarship आपको merit scholarship provide की जाती है जिसमें की 1000 से 2500 पर मन्त की scholarship और से provide की जाती है और दोस्तों IIT Delhi की 2020 की highest placement package है 1 crore per annum और average placement है 16 lakh per annum और अब मैं आप सभी को IIT Delhi की courses wise semester fee बताऊंगा तो यहां के आपको btec के लिए semester fee है 4 lakh full time and part time 1.8 lakh and MSE के लिए semester fee है दोस्तों 5000 तो दोस्तों आप एक बार IIT Delhi में जरूर विजिट करें इसके विजिट करें इसके बारे में और information लें और अच्छे से marks लाकर इस college में जरूर admission लें तो अब हमारा इंडिया में IIT के लिए rank third college है IIT Bombay तो दोस्तों IIT Bombay को 1958 में established किया गया था यहां की campus की area है दोस्तों 550 acres यहां की student की strength है 10,000 plus और दोस्तों यहां के लिए इसकी जो college की खुद की rating है वो भी बहुत ही अच्छे हैं आपको 70 plus courses provide की जाती है और यहां पे scholarship total 10 provide की जाते हैं merit based और need based और यहां की highest placement package है 2021 की 1.63 crore per annum and average packet है 2021 की 18.4 lakh per annum और दोस्तों यहां के BTEC की fee है 9.12 lakh BSE की fee है 8.33 lakh BDES की fee है 8.33 lakh MSC की है 86.602, 2.46 lakh MTEC की है 1.72 to 11.51 lakh और दोस्तों MBA की fee है 8.56 lakh MBA Executive की fee है 39 lakh MDES की fee है 1.67 lakh MPP की fee है 29.602, 4.96 lakh और PhD की fee है 96.002, 2.46 lakh तो चलिए अब इंडिया में IAT के लिए next college के और बढ़ते हैं तो next हमारा rank 4th पर आए IAT कानपूर तो दोस्तों IAT कानपूर को 1959 में established किया गया था और इसे IAT के भी नाम से जाना जाता है यह Public Engineering College है और इसकी location है दोस्तों कल्यानपूर, कानपूर और यहां की जो campus size है वो है 1037 acre और दोस्तों यहां पर entrance exam भी accepted है जैसे कि J.E.Main, GATE, CAT और भी बहुत सारे entrance exam दे कर आप इस college में admission ले सकते हो दोस्तों और यहां की जो scholarship provide की जाती है merit based donor scholarship, external scholars scholarship, sports scholarship और जोस्तों यहां की जो highest placement package है 2021 की वो है 82 lakh per annum तो चलिए अब IT मदरास के courses wise total fee की बात कर लेते हैं and PhD के लिए 48,500 तो चलिए अब rank 5 की बात करते हैं ranking ranking भी बहुत ही अच्छी है यहां पे आपको 120 प्लस courses provide की जाती है यहां पे आपको merit based और need based आपको scholarship प्रवाइट की जाती है और अब मैं आपको courses wise total fee बताने जा रहा हूं तो दोस्तों यहां की BE beta के लिए fee है 4 lakh Integrated MSC के लिए 5 lakh MGA PGDM की fee है 8.23 lakh BA RCH की है 5 lakh PhD की है 25,000 per semester Executive MBA की है 8.22 lakh दोस्तों और अब हमारा rank 6 पे है इंडिया में IAT के लिए IAT Roorkee हमारा rank 6 पे है तो दोस्तों IAT Roorkee को 1847 में Establish किया गया था यहां की campus size है Roorkee की 365 Acre Saharanpur की 25 Acre और Greater Noida की 10 Acre और दोस्तों यहां के लिए Strengths Intect भी बहुत ही जादा है UG के लिए 4521 PG के लिए 1634 PhD के लिए 2553 और Total यहां पे 23 Department है Ranking भी अच्छी है Courses आपको Total 65 courses Provide की जाती है Scholarship भी आपको Merit Scholarship Provide की जाती है Inspire Scholarship Provide की जाती है और यहां के लिए Highest Placement Package 2021 की है 19,00,00,00 पर रहना तो चलिए अब मैं आपको Courses wise इस College की Total fee भी बता देता हूं तो ME Mtech की फी है 1.74,000 BTEC Plus Mtech की फी है 13,80,000 Integrated MSE की फी है 13,80,000 Mdesk की फी है 51,000 MARCS की फी है 1,74,000 and PhD की फी है 29,250,000 और अब हमारा IIT के लिए Rank 7th College है IIT Indore तो IIT Indore को 2009 में Establish किया गया है और इसे IITI के नाम से भी जाना जाता है Location इसकी है दोस्तों Indore Madh Pradis Campus Area इसकी दोस्तों 500 Acre Approx और यहां के रे Ranking भी अच्छी है Number of Courses आपको 44 प्रवाइड किये जाते हैं Department Total 11 Department है और यहां के Center 5 Center है Total और यहां के Scholarship भी आपको 8 Scholarship प्रवाइड किये जाते हैं तो दोस्तों यहां की जो Placement है 2020 की 90% Placement है and Average Package 2020 की है 22.92 लाइड पर एनम और अब मैं आपको यहां के Courses वाइड फी भी बता देता हूं तो यहां के लिए BTEC की फी है 9.28 लाइड MTEC की फी है 1.36 लाइड MSC की फी है 1.28 लाइड और PhD की फी है 2.86 लाइड तो अब हमारा Rank 8 पे है बहुत ही अच्छी है यहां पे टोटल आपको 11 departments है courses आपको 52 courses टोटल प्रवाइड की जाती है टोटल फैकल्टी है यहां पे 412 और student in tech है 1500 प्लस और दोस्तों इस college की popular courses है BTEC और MTEC आपको यहां पे scholarship merit based और need based प्रवाइड की जाती है और दोस्तों आपको IIT Goati की 2021 की highest placement package है 70 lakh per annum और average placement package है 21.42 lakh per annum और अब मैं आपको इस college की courses wise annual fee बताऊंगा तो यहां के लिए BTEC की fee है 2.99 lakh 60 MSC की fee है 85,610 MTEC की fee है 49,610 Dual MTEC Plus PhD Computer Science & Engineering की fee है 45,520 और PhD की fee है 65,750 तो चली अब next college की और बढ़ते हैं तो next हमारा rank 9 पे है IIT Hyderabad तो IIT Hyderabad को 2008 में established किया गया था इसको IIT H के नाम से भी जाना जाता है Location इसकी है Hyderabad तेलंगाना Campus size है इसकी 576 acres ranking भी अच्छी है और यहां के department आपको total 17 department है courses आपको 60 courses provide की जाती है faculty यहां पे 216 faculty है और 660 प्लस student in tech है इस college की और 2020 के highest placement package है 60.41 lakh per annum और average placement package है 2020 की 22 lakh per annum और अब मैं आपको यहां के courses के fee बताने जा रहा हूँ तो यहां के लिए BTEC की fee है 2.93 lakh BTEC की fee है 2.93 lakh MT की fee है 1.3 lakh MSC की fee है 1.3 lakh MDES की fee है 1.3 lakh MA की fee है 3.30 lakh and PhD की fee है 1.27 lakh और दोस्तो अब हमारा इंडिया में IIT के लिए last rank 10 पे college है IIT धनबाद तो दोस्तो IIT धनबाद को 1926 में established किया गया था इसकी location है सरदर पतेल नगर धनबाद चार कंड और यहां के total आपको 71 courses provide की जाती है और इसकी faculty 330 प्लस है और इसकी collaboration 37 प्लस companies से है और यहां की ranking भी अच्छी है और दोस्तों यहां की जो highest package है 70 के rupees 43,00,00,00 और average है rupees 14,00,00,00,00 और अब मैं आपको यहां के courses by fee बता देता हूं तो यहां के लिए BTEC की fee है 1,00,00,00 Integrated MTEC की fee है 1,00,00 MTEC की fee है 15,000 MBA की fee है 75,000 MSE की fee है 8,000 and PhD की fee है 6,000 तब तक के लिए थैंक्यू दोस्तों मेरे वीडियो पूरा देखने के लिए फिर मिलते है नेक्स्ट वीडियो में और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon button को जरूर प्रेस कर देना क्योंकि हम ऐसे ही informative videos लाते रहते हैं